Hi guys, how are you all. उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और वीकेंड को एंजॉय कर रहे होंगे। दोस्तों, आपने पिछले दो तीन दिनों के अंदर ब्लैक रॉक के बारे में बहुत सुना होगा, उम्मीद करता हूँ बहुत पॉजिटिव सुना होगा, वीडियोस जो है काफ़ी देखी होंगी। लेकिन एक्चुअल में ये एक बुल रन को ट्रिगर कर सकता है और एक बवाल ला सकता है। इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग डाटा जो है मैं आपके साथ में आज शेयर करने वाला हूं और आप शॉक्ड हो सकते हैं क्योंकि जो Blackrock ETF की हम बात कर रहे हैं जिसकी वजह से एक बुल रन ट्रिगर हो सकता है और हम Bitcoin के साइकिल को कंपेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें निकल के आती हैं जो लगता है कि आने वाले टाइम के अंदर Bitcoin और cryptocurrency मार्केट के अंदर एक बुल रन ट्रिगर हो सकता है और आने वाले टाइम के अंदर जो हम बुरा फेज देख चुके हैं उससे बुरा तो कम से कम नहीं होने वाला है। जैसे ही Bitcoin यहाँ पे नीचे आता है तो लोग पंद्रह हज़ार, दस हज़ार डॉलर की बात करने लगते हैं। अब यहाँ से तीस हज़ार डॉलर चला जाएगा तो चालीस पचास हज़ार डॉलर की बात करने लगेंगे। ये तो चलता रहेगा, लेकिन अगर आपको बेसिक्स पता हैं हो क्या रहा है तो आप हमेशा पैसा इसके अंदर कमाओगे। लेकिन ये वीडियो के अंदर अगर आप डेढ़ दो साल दे सको तो यहाँ पर आपके पैसे दो चार पाँच गुना दस गुना कुछ भी पॉसिबल है। लेकिन ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, अपना रिस्क ज़रूर यहाँ पे देख के चलिएगा। और ये हफ्ते की क्लोजिंग भी होनी है। Bitcoin की टेक्निकली यहाँ क्या इंपॉर्टेंस है और कैसे ये गेम खेला गया, या आप कह लीजिए वेल्स की एंट्री हमें जो हम लगातार बोल रहे थे, ऐसे डिप आना, मार्केट पॉजिटिव हो है तब भी मार्केट क्रैश करना, औने पौने दामों में cryptocurrency को लेके आना और उसको खरीदने का जो खेल है ना, ये जो गंदा खेल है, इसको आप समझिएगा। तो उम्मीद करूंगा जो हम डाटा शेयर करने वाले हैं, कंपेयर करने वाले हैं, तो वो आपको पसंद आएगा। तो वीडियो को तो आपने अभी तक लाइक कर ही दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है सिचुएशन कैसी भी हो हम आपके सामने अच्छा अच्छा कंटेंट लेके आते रहें और आप उसका फ़ायदा उठाते रहें। तो दोस्तों, सबसे पहले पूरी स्टोरी समझते हैं। स्टोरी शुरू हुई लगभग एक डेढ़ हफ्ते पहले, जब सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने जो है बाइनेंस के ऊपर, कॉइनबेस के ऊपर और जो है कुछ बड़े कॉइन्स के नाम लेके उनको अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज़ बोलना शुरू कर दिया। और यहाँ पर जो बड़ी बात निकल के आ रही है बाइनेंस से रिलेटेड, और आपने देखा मार्केट एकदम से Bitcoin दोबारा से पुश किया और लगभग अभी जो है छब्बीस हज़ार छः सौ, चार सौ, पाँच सौ डॉलर ऐसे घूम रहा है। अब यहाँ पर बाइनेंस और सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के अंदर सेटलमेंट हो गई है और वो सेटलमेंट क्या है बेसिकली समझ लीजिए भैया, जो वहाँ के यूज़र्स के एसेट हैं वो वहीं रहेंगे, ऑफशोर नहीं रहेंगे, यानी कि किसी और कंट्री में आप होल्ड नहीं कर सकते। और बाइनेंस यूएसए के जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्हीं के पास उसका एक्सेस रहेगा और इस चीज़ में सेटलमेंट यहाँ हो गई है। और जज की तरफ से अगर देखते हैं तो वो उनके अकाउंट को फ्रीज नहीं करने वाले हैं। तो ये सारी बात निकल के आई है और ये एक पॉजिटिव सिग्नल है।
और एक्चुअल में अगर इससे कोई हर्ज नहीं है, अगर वो, वो cryptocurrency वहाँ होल्ड करते हैं, अल्टीमेटली उनके यूएसए के लोगों का पैसा है और वहाँ रहेगा तो क्या फ़र्क पड़ना है, कोई ख़ास फ़र्क यहाँ नहीं पड़ना है। ये एक अच्छा सिग्नल है। लेकिन अगर कॉइन बेस की बात करते हैं तो यहाँ पे तीन चार महीने के अंदर वो अपनी बात वहाँ पे रखेंगे, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन बताएगा, अपने ओपिनियन देगा, तो वो एक ठंडे बस्ते में तीन चार महीने के लिए आप समझ लो चला गया है। अब बात जो समझने की है, जो ये जो ये पूरा कांड हुआ है, इसमें क्या बड़ी वेल्स की एंट्री कराई गई है, हमारे को डरा के, हमारे पैसों को औने पौने दामों में लेके लिक्विडेशन करके और हमारा माल उड़ा के। इसको समझिए, क्योंकि यहाँ पे एक बड़ा नाम निकल के आ रहा है, वो है ब्लैक रॉक। और ब्लैक रॉक जो है एक बहुत दुनिया की लार्जेस्ट जो है एसेट मैनेजमेंट कंपनी बोली जाती है। अब इसके मायने क्या हैं वो मैं आपको बाद में समझाऊंगा, और इसके जो Bitcoin ETF लेके आ रहा है उसके अप्रूवल के क्या क्या चांसेस हैं वो भी मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन आप समझ लीजिए ब्लैक रॉक एक्चुअल में क्यों इतना बड़ा नाम है। और Bitcoin ETF तो पहले भी आए हैं, बिट्टू करके भी आया था, उसका तो कुछ ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ा, तो इससे क्या इंपैक्ट पड़ सकता है ये आपको समझ में आना ज़रूरी है। अगर मैं ब्लैक रॉक की बात करता हूं तो यहाँ पर 8.59 ट्रिलियन डॉलर्स वर्थ के ये एसेट मैनेज करते हैं। और अगर आप बात करें इंडिया से कंपेयर करते हैं, इंडिया दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकॉनमी है, अगर उससे कंपेयर करते हैं तो हम 3.5 ट्रिलियन की इकॉनमी है और हम चाहते हैं 5 ट्रिलियन की होना, तो हमसे डबल से ज़्यादा वो जो है एसेट मैनेज करते हैं। तो आप समझ लीजिएगा कितना बड़ा वो जो है एसेट मैनेजमेंट कंपनी है। और अगर ध्यान रखिएगा, अगर वो Bitcoin के प्रोडक्ट को लेके आती है तो कितने लाखों लोग एकदम से यहाँ पर जुड़ जाएंगे Bitcoin के साथ में, और कितना हाइप हो सकती है आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। और इसके लिए क्यों अंदाज़ा नहीं लगा सकते मैं आपको बताता हूँ। और ये साइकिल से Bitcoin की कंपेयर करो तो क्या कहानी निकल के आती है। हर साइकिल में कुछ ऐसा बड़ा नाम निकल के आता है। 2016-17 के अंदर एक सीएमई फ्यूचर्स की बात होती थी, एक बड़ा नाम था cryptocurrency बिट, अगर फ्यूचर्स की बात करते हैं वो एक कंपनी बड़ी थी और उसकी हाइप से हमने एक बुल रन ट्रिगर होते देखा। और 2017 के अंदर हमने क्या खेल देखा आपसे छुपा नहीं है। और Bitcoin का प्राइस बीस हज़ार डॉलर चला गया, दो तीन हज़ार डॉलर से, इनफैक्ट छः सौ सात सौ डॉलर से ये दो तीन बीस हज़ार डॉलर चला गया। उसके बाद 2000 अगर 18-19 की बात करते हैं, 20 की बात करते हैं, ग्रे स्केल एक बड़ा नाम निकल के आया, जो है ग्रे स्केल फंड की बात होने लगी, वहाँ पे एक साइकिल घूमा और आप देखो हमने Bitcoin का प्राइस लगभग sixty nine thousand seventy thousand dollars पे देखा, साढ़े तीन हज़ार डॉलर से।
अब एक बड़ा नाम ब्लैक रॉक, और ये इन सब के अंदर एक बड़ा नाम है, और ये अगर Bitcoin ETF आता है या एक हाइप बनती है तो आप समझ लीजिए क्या Bitcoin का प्राइस यहाँ से फाइव एक्स टेन एक्स नहीं जा सकता, डेढ़ दो लाख डॉलर हो सकता है। साइकिल तो टेक्निकली बोलता ही है, और ये जो मैंने आपको स्टोरी सुनाई है, एक बड़ा नाम जब भी जुड़ता है बुल रन से पहले, हाल्विंग से पहले, तो हमने ये खेल होते देखा है। तो आप समझ सकते हो Bitcoin के अंदर क्या हो सकता है। अब ये बात निकल के आती है, Bitcoin के ETF तो बहुत सारे सिक्योरिटी एक्सचेंज के पास में जाते हैं, ज़्यादातर को वो डिसअप्रूव कर देते हैं, एक आधा ही है। लेकिन आप समझिएगा इनके अप्रूवल के चांसेस की बात करते हैं। इन्होंने लगभग पाँच, अगर मैं ब्लैक रॉक की बात करता हूँ, पाँच सौ छिहत्तर ये इक्विटी जो है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, यानी कि एक्सचेंज पे ये लिस्ट हो सकते हैं, यानी कि आप समझ लीजिए ETF क्या होता है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, और वो जो है एक्सचेंज पे लिस्ट होगा, यानी कि इनडायरेक्टली या डायरेक्टली आप कह लीजिए Bitcoin, जैसे म्यूचुअल फंड होता है, जो उस फंड के अंदर लोग पैसा लगा सकते हैं और वहाँ से कमाई हो सकती है। तो समझिए कितने लाखों लोग या कितने करोड़ों डॉलर एकदम से इसके अंदर आ सकते हैं, क्योंकि दूसरे अगर कंपनी से कंपेयर करें, क्योंकि अगर मैं बात करता हूँ बिट्टू, प्रो शेयर, ये सारी चीज़ों से बहुत बड़ा नाम है अगर मैं बात करता हूँ ब्लैक रॉक की। अब यहाँ पर आप समझिएगा, अगर इसके अंदर अप्रूवल की चांसेस की बात करते हैं, पाँच सौ छिहत्तर इनके ETF हैं और सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने 2014 के अंदर सिर्फ एक ही आज तक उनका ETF रिजेक्ट हुआ है। तो यानी कि अगर रेशियो की बात करते हैं 99.5%, यानी कि एक परसेंट भी चांसेस नहीं है कि ये रिजेक्ट हो जाए, एक परसेंट भी चांस नहीं है। अगर ये रिजेक्ट नहीं होता तो समझ लीजिएगा Bitcoin के अंदर खासकर एक बड़ा खेल ट्रिगर होते आपको यहाँ दिख सकता है। और आपको आइडिया नहीं है कि अगर लाखों करोड़, देखो सिंपल डिमांड एंड सप्लाई है, सप्लाई हमें पता है कम है और हर चार साल के अंदर वो कम हो रही है, डिमांड अगर एकदम से बढ़ गई, लाखों लोग एकदम से इन्वेस्ट करने के अंदर इसके अंदर आ गए, तो क्या हो सकता है और कितना मिलियंस नहीं बिलियंस ऑफ डॉलर Bitcoin के अंदर आ सकता है। अगर बिलियंस ऑफ डॉलर की डिमांड एकदम से आ गई, सप्लाई कम हो रही है, तो आप खेल समझ सकते हो कि क्या हो सकता है। ये, ये बेसिक सी चीज़ है और आपको पता ही है, हांगकांग की बात करें, चाइना की बात करें, ये सारी जो चीज़ चल रही है ना, कहीं ना कहीं हमें पता है कि ए, कोई भी cryptocurrency Bitcoin से अछूता नहीं रह सकता। और ये जो खेल हुआ है शायद पर्दे के पीछे बहुत बड़ा खेल है जो आप नहीं समझ पा रहे हो। और 2016-17 की बात करते हैं तब भी डाउन के अंदर था, लोग नहीं समझ पाए, मौका निकल गया। 2020 के अंदर तब भी मौका था, लोग नहीं समझ पाए। 2022-23 के अंदर शायद मौका है, शायद दो साल के बाद में हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, आपको ये इस बारे में पता चल जाएगा।
बाकी रही आज की बात, आप कमेंट में ज़रूर बताइए आपको क्या लगता है, और वीडियो पसंद आ रही है, लाइक नहीं करते हो, व्यूज़ आ रहे हैं, ऐसी नाइंसाफ़ी तो नहीं चलने वाली ना। लेकिन आज की क्लोजिंग भी बहुत इंपॉर्टेंस रखती है शॉर्ट टर्म के लिए, क्योंकि वीकली कैंडल हमारी क्लोज हुई थी लगभग 26,400। ये जो आप कहते हो कि 200 वीकली मूविंग एवरेज या वीक मूविंग एवरेज की बात करते हैं, उसके नीचे क्लोज किया था। अगले हफ्ते में ही अभी ये इससे ऊपर ट्रेड कर रहा है और लगभग अभी चल रहा है 26,600 डॉलर के आसपास। अगर ये यहाँ क्लोज हो पाया, क्योंकि सिक्योरिटी कांड की, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के जो कांड की वजह से हमने ये प्रेशर देखा, इसकी वजह से क्लोजिंग हुई। अगर ये इसके ऊपर क्लोज कर पाता है तो आपको आइडिया भी नहीं है कि हम सब ओके हो जाएगी सिचुएशन। आप समझ लीजिएगा ये डिप में बाइंग करने का पूरा षड्यंत्र रचा गया था। लेकिन अगर क्लोजिंग होती है तो, अगर क्लोजिंग नहीं होती है तो 50 जो मंथली मूविंग एवरेज है जो लगभग पच्चीस हज़ार डॉलर पे आता है, तो समझ लीजिएगा वो इसके लिए फ़िलहाल एक सपोर्ट है। शॉर्ट टर्म में ये लाइंस को ट्रेड करिए, लंबे समय के अंदर ये बड़ी पिक्चर आप देखिए और 2024-25 तक 2 साल 2.5 साल और रख सक, सक, रख सकते हो अगर अपनी cryptocurrency को, तो समझ लीजिएगा एक बहुत बड़ा आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है। लेकिन ध्यान रखिएगा, कुछ भी करने से पहले ये चीज़ को ध्यान रखिएगा, रिस्क उतना ही लीजिए जितना आप झेल सको, रातों की नींद खराब ना हो, क्योंकि 2022 के बाद देखें तो लोगों की अच्छी अच्छी रातों की नींद खराब हुई और बहुत सारे लोग छोड़ के चले गए। डिसाइड आपको करना है। उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह कंटेंट आपको अच्छा लगा होगा। कंटेंट अच्छा लगा है, वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।